Hay friend, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel family funda solution पर। फ्रेंड, मैं हूं नीलम और आज के इस video में मैं आपके साथ SHARE करने वाली हूं ubli hui chai पत्तियों के कुछ ऐसे फायदे जो कि शायद आप नहीं जानते होंगे। गाइस, ubli हुई ये चाय पत्तियां हमारे पेड़ पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, हमारे घर की क्लीनिंग में बहुत ज़्यादा helpful है, हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। लेकिन इनको हमें इन चीज़ों के लिए कैसे इस्तेमाल करना है जिससे हम इसका पूरा फायदा पा सकें। साथ ही ये ubli hui chai पत्तियाँ हमारी सेहत के लिए भी फायदेमंद है। प्लीज़ video को शुरू से लास्ट तक देखिए ताकि आप ये सारे फायदे जान सकें और इनका पूरा फायदा उठा सकें। फ्रेंड, चाय तो हर घर में बनती है, लेकिन हम सभी ubli hui chai पत्तियों को अक्सर उठाकर फेंक देते हैं, लेकिन ये इतनी ज़्यादा कीमती है फ्रेंड, ये ubli hui चाय की पत्तियां की ये video देखने के बाद बाद आप पक्का ये ubli hui चाय की पत्तियां दोबारा इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, इन्हें फेंकेंगे नहीं। तो फ्रेंड, अगर आप मेरे channel पर पहली बार आए हैं तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे channel को नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई video डालूं आप हमारी वीडियोस को देख पाओ। all option को जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा फ्रेंड, ताकि आपको हमारे सारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप हमारे channel से जुड़े रहें, हमारी अच्छी अच्छी वीडियोस को देखते रहें। साथ ही अगर आपको मेरी video पसंद आए तो प्लीज़ video को LIKE और SHARE जरूर करिएगा और COMMENT बॉक्स में अपनी राय हमें COMMENT करके जरूर बताइए।
तो फ्रेंड्स चलिए जानते हैं ubli hui chai पत्तियों के 8 बड़े फायदे।
गाइस, ये ubli hui चाय पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती हैं।
ubli hui चाय पत्तियों का सबसे पहला फायदा है फ्रेंड,
तो ये चाय ubli hui चाय पत्तियों को अगर लेकर अपने फेस पर इसका मसाज करते हैं तो चेहरे पर ग्लो आता है, चेहरे की जो ड्राइनेस होती है वो दूर होती है। तो इस तरह से ये हमारी स्किन को ग्लो देने में भी ubli hui चाय की पत्तियां बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसका दूसरा फायदा है फ्रेंड हमारे सर्दी जुकाम के लिए, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और सर्दियों में क्या होता है, अक्सर हमें सर्दी और कफ की समस्या हो जाती है। तो ऐसे में हमें ये ubli हुई थोड़ी सी चाय की पत्तियां लेनी है। तो ऐसे में हमें ये ubli hui चाय की पत्तियां अपने हाथों में लेकर इस तरह से हमें अपने हथेलियों को रगड़ना है। इस तरह से रगड़ने से हमारे शरीर का जो सर्दी है और कफ की जो समस्या है वो धीरे-धीरे दूर हो जाती है। तो ये सर्दी और कफ के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अपने हाथों में लेकर ubli hui चाय पत्तियों को रगड़ने से सर्दी और कफ की समस्या दूर होती है। तो फ्रेंड, इस तरह से ये हमारी सर्दी जुकाम को भी ठीक करने में काफ़ी फायदेमंद है। तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट ये है फ्रेंड कि ये हमारी क्लीनिंग में बहुत ज़्यादा काम आता है।
सबसे पहले ubli hui चाय पत्ती को एक बार पानी से वॉश कर लें ताकि उसमें जो भी मीठा पानी वो निकल जाए। उसके बाद उसमें 1 या 2 कप पानी डालकर उसे एक बार अच्छे से बॉयल कर लें और उस पानी को छान कर आप स्प्रे बॉटल में डाल लें या किसी भी बर्तन में रख लें और उस पानी से आप अपने ग्लास या लकड़ी के फर्नीचर को क्लीन करेंगे तो उसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी शाइन आएगी। अगर आपके फर्नीचर पर कहीं दाग धब्बे पड़ गए हैं तो आप चायपत्ती से उसे रगड़ सकते हैं। आप इस ubli hui चाय पत्ती से उसे रगड़ कर भी पोंछ सकते हैं, इससे भी वो धब्बे साफ हो जाते हैं।
और इसका चौथा फायदा ये है फ्रेंड कि ये बहुत ही अच्छी खाद है और इसे अगर हम गमले में डालते हैं तो हमारे जो गमले की मिट्टी होती है वो और ज़्यादा उर्वरक हो जाती है।
और वो इससे पौधे बहुत ही जल्दी से बहुत ही अच्छे से बढ़ते हैं, बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं। और खासकर ये गुलाब के लिए बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। गाइज़, अगर आपके गुलाब के पौधे में फूल नहीं खिल रहे हैं या बहुत छोटे छोटे फूल खिलते हैं तो आप उबली हुई चाय की पत्तियाँ अपने गुलाब के गमले में ज़रूर डालें। इससे ये बहुत अच्छा खाद का काम करेगा और आप देखोगे कि कुछ ही दिनों में आपके गुलाब के पौधे पर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फूल आना शुरू हो जाएँगे और पहले की अपेक्षा वह कहीं ज़्यादा बड़े बड़े आकार के गुलाब के फूल खिलेंगे। तो ये गुलाब के पौधों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आप किसी भी पौधे में इसको डाल सकते हो, ये सभी के लिए अच्छा काम करता है, पर गुलाब के पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करता है।
उबली हुई चाय पत्तियों का पांचवा फ़ायदा ये है फ्रेंड कि ये चोट और घाव को भी ठीक करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर कहीं पर चोट लग जाए तो वहाँ पर उबली हुई चाय पत्तियों का लेप लगाने से खून का बहना बंद हो जाता है और वहाँ पर इन्फेक्शन होने की संभावना भी काफ़ी कम हो जाती है। इसके साथ साथ ही उबली हुई चाय पत्तियों का लेप वहाँ पर लगातार करने से घाव जल्दी से भर जाता है। और फ्रेंड, उबली हुई चाय पत्ती का छठवां फ़ायदा है कि ये क्रॉकरी को भी क्लीन करने में काफ़ी helpful होता है। आप आप अपने डिशवाश बार के साथ इस उबली हुई चाय पत्तियों का भी अपनी क्रॉकरी को क्लीन करने में यूज़ करेंगे तो क्रॉकरी में काफ़ी अच्छी शाइन आ जाती है। इसके अलावा आप अपने किचन के ग्लास के जो भी सामान है उनको साफ़ करने के लिए उबली हुई चाय पत्ती से अगर आप उन चीज़ों को रगड़ कर साफ़ करते हैं तो इससे उसमें बहुत अच्छी शाइन आती है। फ्रेंड, उबली हुई चाय पत्तियों का सातवां फ़ायदा है कि अगर घर में कहीं बहुत ज़्यादा मक्खियाँ बैठ रही हैं तो उबली हुई चाय पत्ती को पहले धुल लें और उसके बाद उस बची हुई चाय पत्ती को उस स्थान पर अच्छे से रगड़ दें, इससे वहाँ पर मक्खियाँ आना बंद हो जाएँगी। आठवां फ़ायदा है फ्रेंड, ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा कंडीशनर है। इस नेचुरल कंडीशनर को बनाने के लिए सबसे पहले उबली हुई चाय पत्ती को एक बार अच्छे से वॉश कर लें ताकि उसमें जो भी मीठापन है वो निकल जाए। उसके बाद उसमें दो कप पानी डालकर उसे अच्छे से बॉयल कर लें और उस पानी को छान कर किसी स्प्रे बॉटल में भर लें और उस स्प्रे बॉटल से उसे अपने बालों पर स्प्रे करें और अपने बालों की स्कैल्प की और बालों की लेंथ की अच्छे से मसाज करें। इस तरह से नेचुरल कंडीशनर बालों में बहुत अच्छी शाइन लाता है, बालों में चमक लाता है, बाल खिले खिले और खूबसूरत रहते हैं। अगर आप इन उबली हुई चाय पत्तियों का तुरंत इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो इन्हें आप सुखाकर स्टोर कर सकते हैं और जब भी ज़रूरत हो इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रेंड, इस video me maine आपको आठ ऐसे बहुत अच्छे बेनिफिट बताए उबली हुई चाय पत्तियों के, तो इसमें से कौन सा आपको टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आया आप प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको वीडियो ज़रा भी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को SHARE ज़रूर करिए, वीडियो को LIKE कीजिए, चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन bell को प्रेस कर दीजिए। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए take care and bye bye.